इस बुक रीडिंग सेशन में आप सभी का स्वागत है। सोलहवां दिन कंप्लीट कर चुके हैं और आज है डे सेवनटीन। बहुत ही इम्पोर्टेंट, जो हमारी ज़िंदगी का बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज़रूरी हिस्सा है और वो है मनी। यस, हम पूरा दिन या ये कह लीजिए कि ट्वेंटी फोर सेवन, मैंने कई लोगों के मुंह से ये बात भी सुनी है कि हम सो जाते हैं लेकिन हमारा दिमाग नहीं सोता, बस सोचते रहते हैं कि पैसा कहाँ से आएगा, ऐसा क्या बिजनेस कर लें, ऐसी क्या चीज़ें कर लें जिससे पैसा आ जाए। तो आज इस चैप्टर में बहुत ही सिंपल टेक्निक बताई है। टेक्निक का नाम इसलिए दूंगी क्योंकि यहाँ पे एक प्रैक्टिकल एक्सरसाइज करनी है जो जिसकी वजह से आपके पास भरपूर पैसा आ सकता है, लेकिन यकीन के साथ करनी है, जैसा बताया गया है वैसे करनी है। लेकिन चैप्टर शुरू करने से पहले कुछ चीज़ों को शेयर करना चाहती हूँ। जैसे कि मैं पूरा चैप्टर नहीं पढ़ती हूँ, सिर्फ समरी देती हूँ। आपको ये बुक खरीदनी है, अपने पास रखनी है। अमेज़ोन पे हर हर लैंग्वेज में अवेलेबल है। आप इस बुक को हमेशा अपने पास रखिए और इसका जादू ज़रूर देखना। लेकिन बुक रखकर जादू नहीं मिलने वाला है, बुक को पढ़ने से जादू मिलेगा और पढ़ने के अलावा भी उसकी एक्सरसाइज करने से जादू आएगा। और ये जादू कोई जादू नहीं है, ये जादू है शुक्राने का जादू। जितना जिस चीज़ के लिए आप शुक्रगुजार होंगे उतना ही वो चीज़ आपकी ज़िंदगी में बढ़ती जाएगी। तो कैसे शुक्राने के जादू से हम अपने पैसों में बरकत या बढ़ोतरी ले सकते हैं, वो है आज का चैप्टर। ये बुक का नाम है The Magic, जो Rhonda Byrne ने लिखी है और जिसको हिंदी में जादू भी कहते हैं। तो आज का डे सेवनटीन है मैजिक चेक। इसमें आपको एक चेक की ज़रूरत पड़ेगी और वो चेक आपको कहाँ से कैसे मिलेगा उसकी लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। आप वहाँ से उस चेक को डाउनलोड कर सकते हैं और उस चेक की एक प्रिंट निकलवानी है और फिर जो एक्सरसाइज उन्होंने बताई है वैसे करनी है। तो जो लिंक मैं दूंगी वहाँ से आप बहुत इजीली उस चेक को, अ, प्रिंट करवाने के लिए अवेलेबल कर सकते हो। तो आज का है मैजिक चेक, ध्यान से सुनना क्योंकि पैसा हम सभी को चाहिए, आता भी है लेकिन रहता नहीं है, बहुत सारी कंप्लेन है। तो कैसे मैजिक चेक के ज़रिए हम उस पैसे को अपनी तरफ बुला सकते हैं?
जब आप कृतज्ञता की जादुई शक्ति को किसी नकारात्मक परिस्थिति पर केंद्रित कर लेते हैं तो एक नई स्थिति उत्पन्न होती है जो पुरानी स्थिति को ख़त्म कर देती है। इसका अर्थ है कि जब आप उस स्थान पर पहुंच जाते हैं जहां धन के प्रति कृतज्ञता धन की कमी से अधिक महसूस होती है, तो एक नई परिस्थिति निर्मित हो जाती है जिससे धन की कमी खत्म हो जाती है और जादू से अधिक धन आने लगता है। यानी अगर आप पैसे के लिए कंप्लेनिंग मोड में हैं और उस मोड से हटकर आप जब शुक्राने के मोड में चले जाएंगे तो आप देखेंगे कि धीरे-धीरे आपके पैसों में बढ़ोतरी होती जाएगी। यह करना कितना ही मुश्किल हो, लेकिन आपको अपनी वर्तमान स्थिति को नज़रअंदाज करना होगा। वर्तमान में आप पैसे के चाहे जितनी कमी महसूस कर रहे हो उसे नज़रअंदाज कर दे। आज चाहे आपके पास कोई भी प्रॉब्लम है, हो सकता है जॉब ना हो, हो सकता है सेविंग ना हो, हो सकता है आप पूरा दिन मेहनत कर रहे हैं लेकिन महीने के खर्च तक कंप्लीट नहीं हो रहे, लेकिन आपको प्रेजेंट सिचुएशन को नज़रअंदाज करना है। ये मुश्किल हो सकता है, चाहे कितना ही मुश्किल हो, लेकिन ये करना पड़ेगा क्योंकि आने वाली ज़िंदगी में हमें पैसा चाहिए। कृतज्ञता एक ऐस कृतज्ञता ऐसा करने का शर्तिया तरीका आप है ये सॉरी कृतज्ञता ऐसा करने का शर्तिया तरीका है, यानी सिर्फ शुक्राना ही उसका एक आसान तरीका है। ये हो ही नहीं सकता कि आप धन के प्रति कृतज्ञ हो और उसी समय उसे नज़रअंदाज करें। ये हो ही नहीं सकता कि आप धन के बारे में कृतज्ञ हो और उसी समय उसे लेकर चिंतातुर विचार भी सोचें। इसी तरह यह भी नहीं हो सकता कि अब आप धन के बारे में कृतज्ञता महसूस करें और उसी समय उसे लेकर डर के विचार आपके मन में आए। जब आप धन के बारे में कृतज्ञ होते हैं तो आप ना सिर्फ धन को दूर धकेलने वाले नकारात्मक विचारों और भावनाओं को रोक देते हैं, बल्कि अपने और अधिक धन लाने की अचूक विधि भी आजमा रहे हैं। यहाँ समझने वाली बात यह है, अक्सर आप भी ये चीज़ करते हैं और मैंने भी लोगों को देखा है। हम अगर उनको पूछते हैं कैसा सब चल रहा है, तो उनके मुंह से जवाब यही निकलता है अल्हम्दुलिल्लाह सब बहुत अच्छा है, लेकिन दिल में कंप्लेन होती है, अरे क्या करूं, कैसे करूं। और एक चीज़ को यहाँ बहुत खूबसूरती से समझाया है कि जहाँ डर है वहाँ शुक्राना नहीं है, जहाँ शुक्राना है वहाँ डर नहीं है। तो जैसे ही आप डर को निकालेंगे, आप नाशुक्री को निकालेंगे, आप देखेंगे कि आपके अंदर शुक्राने की फीलिंग आ रही है, और ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपके पास जितना पैसा है उसके लिए आप शुक्रगुजार हो और वो पैसा ना बढ़े। मैं रिपीट करती हूँ इस बात को, ऐसा हो ही नहीं सकता कि अगर आपके पास जितना पैसा है उतने पैसे के लिए आप शुक्रगुजार हैं और आपका पैसा ना बढ़े। यानी आपके पास जो भी पैसा है, चाहे वो पाँच सौ रुपये हैं, चाहे वो पाँच लाख है, चाहे वो पाँच हज़ार है, चाहे वो पचास रुपये हैं, आपको अपने उस पैसे के लिए शुक्रगुजार होना पड़ेगा, तभी वो पैसा मल्टीप्लाई होगा और धीरे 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 आप देखेंगे कि आपके पास पैसा आने लगेगा। धन कई तरीकों से आपके पास आ सकता है, जैसे अप्रत्याशित चेक, तनख्वाह बढ़ना, लॉटरी जीतना, टैक्स रिफंड पाना या किसी से धन का अप्रत्याशित उपहार मिलना। आपका धन तब भी बढ़ सकता है जब कोई दूसरा सामूहिक कॉफी, लंच या डिनर का बिल चुका दे। हम अभी तक अगर हमारा कोई बिल देता है तो हमें लगता है कि ठीक है, उसने अपना फ़र्ज़ निभाया। उसने अपना फ़र्ज़ नहीं निभाया, हमारे पैसे को बचाया और हमारा पैसा बढ़ा। अगर हमें सेल में कोई अच्छी चीज़ मिल जाती है तब भी हमें उसके लिए शुक्रगुजार देनी है। कैसे वो आगे समझाया है। जब आप कोई सामान खरीदने वाले हों और इसे डिस्काउंट पर मिलता देखें या किसी खरीदी पर मनी बैक ऑफर या कोई आपको किसी ऐसी चीज़ का उपहार दे दें जो आपको खरीदनी ही थी, इनमें से प्रत्येक परिस्थिति का अंतिम परिणाम यह होता है कि आपके पास अधिक धन होगा। इसलिए किसी भी स्थिति के उत्पन्न होने पर खुद से पूछें, क्या इसका मतलब यह है कि मेरे पास अधिक धन है? अगर ऐसा है तो आपको उस परिस्थिति परिस्थिति से प्राप्त होने वाले धन के लिए बहुत कृतज्ञ होने की ज़रूरत है। यहाँ पे मैं एक एग्जाम्पल शेयर करूँगी। जैसे हम नए नए कनाडा आए थे और हमारे हम सामान लेकर नहीं आए थे। पहला रमज़ान, पहली ईद, और हमारे घर में हमें डिनर सेट खरीदना था। सोच रहे थे डिनर सेट कैसा लेंगे, कहाँ से खरीदेंगे, और जो गेस्ट हमारे घर आए थे वो हमें डिनर सेट गिफ्ट करके गए। वही डिनर सेट खरीदने में शायद हमारे 200-300 डॉलर जाते, लेकिन क्योंकि उन उस गेस्ट ने हमें वो डिनर सेट गिफ्ट किया, हमारे वो 300 डॉलर बच गए। तो उसी दिन मैंने उस 300 डॉलर के लिए शुक्रगुजारी दी कि अल्लाह तेरा शुक्र है, जो मैं चाहती थी वो मुझे गिफ्ट में मिला और मेरे वो तीन सौ डॉलर बच गए। वैसे जहाँ कहीं भी हम जाते हैं और अगर हमारा पैसा कैसे भी बचता है, मैं, मेरे बच्चे उसी दिन उस बचे हुए पैसे के लिए शुक्रगुजारी देते हैं, जिससे डे बाय डे हमारे पैसे में बढ़ोतरी होती जाती है। तो अगर आपको कोई गिफ्ट मिला है, अगर आपको कोई डिस्काउंट कूपन मिला है, अगर आपका किसी ने बिल पे किया है या कुछ भी चीज़ आपको लो प्राइस में मिली है, कैसे भी आपके वो पैसे बचे हैं, आपके वो पैसे बढ़े हैं, आपको इस तरह से उस मोमेंट के लिए थैंकफुल होना है। जिस परिस्थिति के फलस्वरूप आपको अधिक धन मिलता है या पैसों से खरीदी जाने वाली कोई चीज़ मिलती है, वह परिस्थिति आपकी कृतज्ञता का परिणाम है। आप यहाँ पर बहुत गहरी बात को समझने जा रहे हैं। अगर किसी ने आपको गिफ्ट दिया या अगर आपको कोई कम रेट में चीज़ मिली या कैसे भी आपका पैसा बचा, वो आपकी थैंकफुलनेस का रिजल्ट है। जितने आप थैंकफुल रहेंगे, ये परिस्थितियाँ आपकी ज़िंदगी में आने लगेगी, अपॉर्चुनिटी पे अपॉर्चुनिटी आपको मिलने लगेगी। आप जो धन पाना चाहते हैं उसके लिए आज के जादुई अभ्यास से कई लोगों को आश्चर्यजनक परिणाम मिले हैं। इस अभ्यास के अंत में आप gratitude bank of the universe का एक कोरा चेक पाएंगे, जिसे आप खुद के नाम लिखने जा रहे हैं, जिसकी लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में देने वाली हूँ, जहां से आप gratitude bank of the universe का चेक हासिल कर सकते हैं। जितना भी धन आप पाना चाहते हैं चेक पर भर दें, साथ ही अपना नाम और आज की तारीख डाल दें। जो एक चीज़ आप वाकई चाहते हैं उसके लिए निश्चित राशि चुन लें, क्योंकि आप धन के लिए तब अधिक कृतज्ञता महसूस करेंगे जब आपको पता होगा कि आप उससे क्या खरीदने वाले हैं। धन आपकी इच्छा पूर्ति का एक साधन है, लेकिन यह अंतिम परिणाम नहीं है। इसलिए अगर आपने केवल धन के बारे में सोचा तो आप उतनी अधिक कृतज्ञता महसूस नहीं कर पाएंगे। जब आप अपनी मनचाही चीज़ को वास्तव में पाने या मनचाहे काम करने की कल्पना करते हैं तो आप कहीं अधिक कृतज्ञता महसूस करेंगे। आपको ये चेक जो मेरे डिस्क्रिप्शन के लिंक से मिलेगा उस पर एक अमाउंट भरना है, लेकिन आपको साथ-साथ ये भी इमेजिन करना है या आप ये भी, अ, फिक्स कर सकते हैं कि इस अमाउंट से आप क्या खरीदने वाले हैं। अगर आप कोई घर खरीदना चाह रहे हैं और आपको 10 लाख रुपए की ज़रूरत है, तो आपको चेक में अमाउंट भरना है 10 लाख रुपए और इमेजिन करना है कि वो 10 लाख रुपए आपने उस फ्लैट के लिए दिए हैं जो आप खरीदना चाहते हैं। यानी सिर्फ पैसा नहीं भरना, उस पैसे से आप क्या करने वाले हैं उसके इमोशन को भी अटैच करना है।
एक बार आप मैजिक चेक के विवरण भर लें तो चेक अपने हाथ में थामें और उस निश्चित चीज़ के बारे में सोचें जिसके लिए आप धन चाहते हैं। मन में एक तस्वीर लाएं और उस धन से अपनी मनचाही चीज़ खरीदने का चित्र देखें। इसमें अधिकाधिक रोमांच और कृतज्ञता भर लें। यानी जैसे मैंने आपको कहा कि 10 लाख रुपए आपको कहीं फ्लैट के लिए देने हैं, तो आप उस चेक में 10 लाख रुपए भरेंगे और महसूस करेंगे कि वो पेमेंट हो चुका है, ये 10 लाख रुपए आपके पास आ चुके हैं और उस फीलिंग को महसूस करते हुए आप thank you कहेंगे। जब आप ये कदम पूरा कर लें तो मैजिक चेक लेकर किसी ऐसी जगह रख दें जहां यह अक्सर दिखता रहे। दिन में कम से कम दो और दो और बार मैजिक चेक हाथ में लें। यह तस्वीर देखें कि मनचाही चीज़ खरीदने के लिए आप सचमुच उस धन का इस्तेमाल कर रहे हैं और अधिकाधिक कृतज्ञ व रोमांचित महसूस करें, मानो आप सचमुच कर रहे हैं। यदि आप चाहें तो यह अभ्यास दिन में कई बार कर सकते हैं। जैसा किसी भी अन्य जादुई अभ्यास के साथ है, आप कभी इसकी अति नहीं कर सकते। जब आपको मैजिक चेक में लिखी राशि मिल जाए या फिर किसी जादुई तरीके से वह सामान मिल जाए जिस पर आप वह धन खर्चा करना चाहते थे, तो उस चेक पर नई राशि लिख दें, इस बार किसी नई चीज़ के लिए जिसे आप सचमुच चाहते हो। मैजिक चेक के अभ्यास को आप जितने लंबे समय तक करना चाहें कर सकते हैं। यानी अगर एक बार आपको मैजिक चेक से जो चीज़ हासिल करनी है वो आपने हासिल कर ली, तो फिर वही चेक को आप दूसरी बार नया प्रिंट करें, नए अमाउंट को भरें और उस अमाउंट से आप क्या ख़रीदना चाहते हैं उसको इमेजिन करें और उसे हासिल करें। एकदम सिंपल तरीका है। आपको क्या चाहिए, फ्लैट चाहिए, गाड़ी चाहिए, बंगला चाहिए, क्या ख़रीदना है, आपको सिर्फ चेक पे <clears throat> लिखना है, वो चीज़ खरीद ली है वैसा इमेजिन करना है और अपनी उस चीज़ को इंशाअल्लाह ताला शुक्रगुजारी से हासिल करना है। और ये सिंपल स्टेप्स आज ही आप कंप्लीट करेंगे, चेक को प्रिंट करवाएंगे और उसकी जितनी भी फॉर्मेलिटी है वो कंप्लीट करेंगे। और जादुई अभ्यास क्रमांक पढ़ने का वक्त आ गया है। जादुई अभ्यास क्रमांक 17, मैजिक चेक। अपनी नियामतें गिने, 10 नियामतों की सूची बनाएं, लिखें कि आप क्यों कृतज्ञ हैं। ये हमारा रूटीन है। अपने मैजिक चेक में वह राशि भर लें जिसे आप पाना चाहते हैं, साथ ही अपना नाम और आज की तारीख लिख दें। सेम आप जो अमाउंट चाहते हैं वो लिखें और जिस दिन आप ये चेक बना रहे हैं उस दिन का डेट लिख दें। मैजिक चेक को हाथ में थामें और कल्पना करें कि आप वो खास चीज़ खरीद रहे हैं जिसके लिए आप पैसा चाहते हैं। आप उसे पा चुके हैं, ये महसूस करते हुए अधिक से अधिक खुशी और कृतज्ञता महसूस करें। मैजिक चेक को हाथ में रखना है, इमेजिन करना है कि इस चेक से जो पैसे आएंगे उससे आप जो खरीदने वाले हैं वो आपको मिल चुका है और उसके लिए आप शुक्रगुजार हैं।
आज मैजिक चेक को अपने हाथ में साथ ले जाएं या किसी ऐसी जगह रख दें जहां आपको अक्सर दिखता रहे। कम से कम दो अन्य अवसरों पर चेक अपने हाथ में लें और यह तस्वीर देखें कि आप मनचाही चीज़ खरीदने के लिए उस धन का इस्तेमाल कर रहे हैं। उतनी ही कृतज्ञता महसूस करें। दिन के अंत में जादुई चेक ऐसी जगह रख दें जहां आप इसे हर दिन देख सकें। सिंपल, आपको वो चेक को ऐसी जगह रखना है जहां आप आसानी से उसे देख पाएं। आज रात सोने से ठीक पहले अपना जादुई पत्थर एक हाथ में थामें और दिन भर में हुई सबसे अच्छी चीज़ के लिए धन्यवाद कहें। जादुई पत्थर का जो अभ्यास क्रमांक है वो कंप्लीट करना है। इस चेक को फोटोकॉपी या स्कैन करा लें और फिर इसमें तारीख, अपना नाम तथा अपनी मनचाही राशि भर लें। सिंपल एक्सरसाइज आज ही कंप्लीट करो और शुक्राने से कैसे पैसा आता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। जब भी आप अपने चेक की राशि को, जो भी आपने अमाउंट भरा है वो आपको मिल जाए या वो चीज़ आपको मिल जाए, वापस आना इसी वीडियो पर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको क्या मिला और इस वीडियो को उसके साथ शेयर करना जिसको इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। और मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में। Thank you, thank you, thank you.